Ministry of environment forests and climate change में भी RECRUITMENT आई हुई है, जहाँ पे वेरियस पोस्ट है और वहाँ पे आपको एक मिलेगी Junior Translator की। तो Junior Translator की जो पोस्ट है, जो वैकेंसी है, केवल एक है और वो देहरादून में है, यानी कि जो भी उस पर सिलेक्ट होगा उसकी पोस्टिंग देहरादून में होगी, लेकिन वो डेपुटेशन पे है। छप्पन साल तक के कैंडिडेट्स उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो डेपुटेशन का अर्थ ये होता है कि जो ऑलरेडी कहीं ना कहीं किसी ऑटोनोमस बॉडी में या फिर किसी इंस्टीट्यूट में, किसी सरकारी कार्यालय में कार्यरत हैं, कहीं पे काम कर रहे हैं, सरकारी एम्प्लॉई हैं, तो वो लोग ही केवल उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप फ्रेशर, आपके पास एलिजिबिलिटी यानी कि क्वालिफिकेशन है और एक्सपीरियंस है, तो भी आप उसके लिए आवेदन नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं तो एक और RECRUITMENT आ चुकी है जो है national institute of technical teachers training and research, ये भोपाल में है। इनके भी कहीं ना कहीं कई सारी जो है इनकी फर्म्स है इंडिया में, तो कहीं ना कहीं इनकी RECRUITMENT आई आती ही रहती है। और यहाँ पे आपको बहुत सारी वेरियस पोस्ट मिलेंगी, जहाँ पे आपको मिलती है सीरियल नंबर आठ पे हिंदी ट्रांसलेटर की, और पे लेवल इसका थोड़ा कम है, सैलरी कम मिलेगी, फाइव है, और एज यहाँ पे बत्तीस है, और ई डब्ल्यू एस के लिए वैकेंसी है। ठीक है, अब आगे चलते हैं और इसकी हम देखते हैं क्वालिफिकेशन क्या है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि कब तक आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक हज़ार रुपये इसकी एप्लीकेशन फ़ीस होगी लेवल सिक्स और उससे ऊपर, बाकी साढ़े सात सौ रुपये होंगे लेवल सिक्स से नीचे नीचे। तो यानी कि इसका मतलब ये है कि Junior Translator की जो पोस्ट है वो लेवल सिक्स से नीचे पाँच पे है, तो साढ़े सात सौ पे करने होंगे। बाकी S C, S T, P W B D और विमेन जो हैं उनको फीस पे नहीं करनी है, और ये इक्कीस दिन के अंदर ही आपको अप्लाई करना है। तो आज के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में है, तो इक्कीस दिन आप हिसाब लगा लेना, तब तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं और देख लेते हैं इसका क्राइटेरिया क्या है, क्या इसकी एलिजिबिलिटी है और आपके पास क्या क्वालिफिकेशन इसके लिए होनी चाहिए। और भी यहाँ पे बहुत सारी पोस्ट हैं, स्टोर परचेज ऑफिसर हो गया और कैमरामैन हो गया, आपके कोई लिंक में है तो वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्क्रिप्ट राइटर हो गया, लेकिन यहाँ पे स्क्रिप्ट राइटर के लिए कुछ जर्नलिज्म में अलग से चाहिए, ठीक है। और इसके लिए एज लिमिट है चालीस साल, तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे जो है एक अपॉर्चुनिटी है, और डिज़ायरेबल जो एक्सपीरियंस है वो भी डिज़ायरेबल में है, तो जिनके पास ओनली क्वालिफिकेशन है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके आगे आता है कंप्यूटर ऑपरेटर, फिर आता है मीडिया डिज़ाइनर कम डीमैन, और फिर है रिसर्च असिस्टेंट, और फिर आता है आपका हिंदी ट्रांसलेटर। तो हिंदी ट्रांसलेटर जो है N I triple T R Bhopal में श्यामला हिल्स, शिमला है श्यामला, अच्छा श्यामला है शिमला तो यहाँ पे नहीं होगा। तो हिंदी ट्रांसलेटर जो है यहाँ पे केवल एक वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस के लिए है।
जो ग्रेड पे है वो काफ़ी कम है, अट्ठाईस सौ का, बेसिक आपका है बावन सौ। तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन इन्होंने कहा है कि सेकंड क्लास मास्टर डिग्री होनी चाहिए हिंदी में या इंग्लिश में। अगर ये नहीं है तो आपके पास बैचलर डिग्री में इंग्लिश और हिंदी दोनों सब्जेक्ट होने चाहिए, उनमें से चाहे एक कंपलसरी हो, दूसरा इलेक्टिव हो, दूसरा मीडियम हो, तो भी आप एलिजिबल होंगे। आगे नंबर दो पे कहते हैं कि दो साल का translation में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो टेक्निकल इंस्टीट्यूशन से हो या ऑर्गेनाइजेशन से हो या किसी कार्यालय मिनिस्ट्री से हो। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस मांग के थोड़ी इन्होंने गड़बड़ कर दी है और डिजायरेबल में दे दिया यहाँ पे diploma certificate course in translation, experience of English and Hindi typing, word processing and proof reading. Desirable का अर्थ ये है कि अगर आपको ये सब चीज़ें आपके पास है, आप एक्वायर करते हैं, तो इसके लिए आपको थोड़ा बहुत बेनिफिट मिल सकता है। एज जो है काफ़ी अच्छी दी हुई है, बत्तीस साल इसमें एज लिमिट है। हालांकि कई जगह पे तो पैंतीस भी दे देते हैं NITTTR में। और इसके बाद आता है असिस्टेंट फोटोग्राफर, फिर है लैब टेक्नीशियन साइंस में और लैब टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल, और फिर आता है एसी टेक्नीशियन। तो बहुत सारी पोस्ट है, स्टेनोग्राफर भी है, जूनियर स्टेनोग्राफर, और फिर आता है सिक्योरिटी असिस्टेंट। तो आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ और भी इंस्ट्रक्शंस इन्होंने दिए हैं कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है। तो ये जनरल इंस्ट्रक्शन जितने सारे हैं वो आपको सारे पढ़ने हैं। फीस हमने आपको पहले ही बता दी है और किस तरह से आपको अपने डॉक्यूमेंट्स इनके पास भेजने, क्या क्या आपका लगेगा, तो सारी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, वहाँ से आप इन सबको एक्सेस कर सकते हैं।